हेलो एब्रीवान, वेलकम टो हिट रेस्टिपीज, गर्मियो का मौसाम है, इस कड़कडाती धूप में थंडी थंडी कोल कॉफी, वो भी कैफे स्टाइल घर पे बना के पीने को मिल जाए, तो बस मजाई कुछ और है, है ना, आज हम बनाएंगे दो टैप की कोल कॉफी, उसक परशक लगेगी, हम दोनों ग्लास को इसी तरह से रेडी करके, इसको 10-15 मिनट तक फ्रीजर में रख देंगे, ताकि अच्छे से से सेट हो जाए, अब हम विताउट आइसक्रीम वाली कोल कॉफी बनाएंगे, सबसे पहले, एक ब्लेंडर जार में कॉफी पाउडर, शकर औ और दो टेबल स्पून गुनगुना पानी डाल देंगे, और इसे 30 सेकंड के लिए हाइ स्पीड पे ब्लेंड करेंगे, ब्लेंड करते ही यह लाइट इन कलर हो जाएगा, और बहुत ही फ्रौती और क्रीमी होगा, अब हम इसमें 2 कप चिल मिल्क डालेंगे, उसे के साथ थो उपर वो थोड़ा सा ऐसे इस पे डाल देंगे, फुल फैट मिल्क यूज करने से कॉफी बहुत ही फ्रौती और क्रीमी बनेगी, अब हम इस पे थोड़ा सा इंस्टन कॉफी पाउडर ऐसे चिड़क देंगे, देखे कितनी सुन्दर बनी है यह कोड कॉफी, इतनी फ्रौत इसके लिए सबसे पहले हम 1.5 cup जितना चिल्ड मिल्क एक ब्लेंडर जार में डाल देंगे, उसी के साथ साथ इंस्टन कॉफी पाउडर, कोको पाउडर, शकर, एक टीस्पून जितना चॉकलेट सिरप, अब कोई भी रेडी मीड चॉकलेट सिरप यूज कर सकते हैं, दो मिन तक ब्लेंड कर देंगे, जब तक ये स्मूथ, क्रीमी और फ्रॉटी न हो जाए, चॉकलेट सिरप से डेकॉरेटर ग्लासस में इस कॉफी को पोर करके, हम इसके उपर जाग इस थरह से डाल देंगे, और उपर से एक स्कूप पैनिला आइस क्रीम का भी डाल देंगे इसके उपर हम थोड़ा सा चॉकलेट सिरप ड्रिजल करेंगे और थोड़ा सा कोको पाउडर भी स्प्रिंकल कर देंगे, देखिए कितनी सुन्दर लग रही है ये आइस्ट कोल कॉफी, बिल्कुल कैफे स्टाइल है ना, ये बहुत ही चॉकलेटी, क्रीमी और ठिक बनती है आप इन दोनों कोल कॉफी को जरूर ट्राइ कीजेगा, घर पे बनाएए, सब को जरूर पसंद आएगी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक जरूर कीजेगा, चैनल को सब्स्राइब कीजे, थैंक यू फर वाचिंग